नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? लक्ष्मीकांत की एक और वीडियो में आपका स्वागत है। Rights and liabilities of the government, Laxmikanth का चैप्टर नंबर 67 हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। 80 चैप्टर तक का ये लक्ष्मीकांत की किताब है, जल्दी खत्म करने वाले हैं। यहाँ पे मैंने पिछली वीडियो में आपको जो प्रॉपर्टी होती है यूनियन की और स्टेट्स की उसके बारे में बताया और सूट्स बाय और अगेंस्ट द गवर्नमेंट का एक बेसिक इंट्रोडक्शन दिया है। अब मैं आपको बताऊंगा लायबिलिटी फॉर कॉन्ट्रैक्ट्स और लायबिलिटी फॉर टॉर्ट्स, यानी कि ये जो सूट्स बाय और अगेंस्ट द गवर्नमेंट के अंदर लायबिलिटी, कॉन्ट्रैक्ट की लायबिलिटी क्या है और टॉर्ट की लायबिलिटी क्या है, कॉन्ट्रैक्ट और टॉर्ट क्या होते हैं, इसका बेसिक आइडिया मैंने पिछली वीडियो में आपको दिया है। तो अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज उसको देखिए जाके। कोशिश करेंगे सूट्स अगेंस्ट पब्लिक ऑफिशियल्स भी यहाँ पे हम लोग डिस्कस कर लें। चलिए सीधे शुरुआत करते हैं। लायबिलिटी फॉर कॉन्ट्रैक्ट्स क्या बोला जा रहा है यहाँ पे? Under the exercise of its executive power, the union or state can enter into contract for acquisition, holding or disposal of property or to carry on any trade or business or for any other purpose. कहने का मतलब यह है कि सरकार अपनी एग्जीक्यूटिव पावर के चलते, मैंने आपको बताया ना दो तरीके की पावर होती है, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेटिव। जुडिशियल पावर तो एडजुडिकेटरी होती है, जुडिशियल पावर तो दो पार्टी के बीच में डिस्प्यूट को सॉल्व करती है या कॉन्स्टिट्यूशन के वायलेशन को रोकती है। लेजिस्लेटिव पावर होती है नियम कानून बनाना, नियम कानून को इंप्लीमेंट करना और डेली एडमिनिस्ट्रेशन के लिए नियम कानून बना के तुरंत इंप्लीमेंट करना, ये एग्जीक्यूटिव का काम है। क्योंकि डेली एडमिनिस्ट्रेशन के लिए ऑलरेडी नियम कानून बने हुए हैं, अभी उन नियम कानून को अप्लाई करना है किसका काम? एग्जीक्यूटिव का काम। तो अपनी इसी एग्जीक्यूटिव पावर के चलते केंद्र की सरकार मतलब council of ministers at the centre headed by prime minister और राज्य की सरकार मतलब council of ministers at state headed by chief minister, ये लोग कॉन्ट्रैक्ट साइन कर सकते हैं। इस कॉन्ट्रैक्ट के चलते ये प्रॉपर्टी ले सकते हैं, खरीद सकते हैं, प्रॉपर्टी को खरीद के अपने पास रख सकते हैं, प्रॉपर्टी को बेच सकते हैं, या फिर ये लोग ट्रेड और बिजनेस कर सकते हैं, कोई भी और चीज कर सकते हैं, बशर्ते कॉन्स्टिट्यूशन तीन कंडीशन ले डाउन करता है। प्रेसिडेंट और governor, they must be expressed to be made by the president और governor, they must be executed on behalf of the president और governor, they must be executed by such person और in such manner as the president और गवर्नर may authorize और डायरेक्ट। कहने का मतलब यह है कि भाई देखिए, इन तीनों पॉइंट्स का एक ही मतलब है। मतलब यह है कि जब भी कोई एग्जीक्यूटिव डिसीजन लिया जाएगा, कोई नियम कानून एग्जीक्यूटिव तरीके से इंप्लीमेंट किया जाएगा, तो वो या तो राष्ट्रपति के नाम पे किया जाएगा अगर यूनियन गवर्नमेंट का है, या गवर्नर के नाम पे किया जाएगा अगर स्टेट गवर्नमेंट का है। प्रेसिडेंट या गवर्नर के साइन किए बिना उसको मान्य नहीं माना जाएगा। हर चीज में तो प्रेसिडेंट गवर्नर साइन नहीं कर सकता। तो क्या बोला जा रहा है, तीन अलग चीजें बताई गई कि या तो खुद प्रेसिडेंट और गवर्नर ने उसके ऊपर साइन किया तो उसको मान्य माना जाएगा, या फिर प्रेसिडेंट और गवर्नर के बिहाफ पे किसी और डेजिग्नेटेड अथॉरिटी ने उसको एग्जीक्यूट किया हो, या फिर प्रेसिडेंट और गवर्नर ने नियम कानून बना रखे हैं और उन नियम कानून के हिसाब से कोई एग्जीक्यूटिव कॉन्ट्रैक्ट इंप्लीमेंट किया जा रहा हो, तो कहीं ना कहीं एग्जीक्यूटिव कॉन्ट्रैक्ट तभी मान्य माने जाएंगे जब वहां पे सेंटर के केस में प्रेसिडेंट का अप्रूवल स्टैंप लगाओ, स्टेट के केस में स्टेट गवर्नमेंट सॉरी गवर्नर का अप्रूवल स्टैंप लगाओ, और जो छोटे मोटे एग्जीक्यूटिव कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं जहां पे हर जगह प्रेसिडेंट और गवर्नर अपना स्टैंप नहीं मार सकते, तो जो भी नॉर्मल नियम कानून है या फिर जो भी rules for the convenient transaction of business बना रखे हैं प्रेसिडेंट ने या गवर्नर ने, उन रूल्स के हिसाब से अगर प्रेसिडेंट या गवर्नर ने अपनी कोई एग्जीक्यूटिव पावर को नीचे डेलीगेट कर रखा है तो उस डेलीगेटेड अथॉरिटी के पास यह ताकत है कि वो प्रेसिडेंट या फिर गवर्नर के बिहाफ पे डिसीजन ले सकता है। लेकिन वो डिसीजन ले सकता है ये किसी ना किसी नियम कानून में लिखा होना चाहिए। तो बेसिकली ये तीन जो कंडीशन है फुलफिल होनी चाहिए। जो भी एग्जीक्यूटिव कॉन्ट्रैक्ट साइन हो रहा है उसमें किसी ना किसी तरीके से प्रेसिडेंट या गवर्नर की अप्रूवल होनी चाहिए, और ये मैंडेटरी है, ये डायरेक्टरी नहीं है, ये मैंडेटरी है। अगर एक कॉन्ट्रैक्ट इस हिसाब से नहीं एग्जीक्यूट किया गया है कि भाई प्रेसिडेंट और गवर्नर का अप्रूवल है डायरेक्ट या इनडायरेक्ट, तो उस केस में उस कॉन्ट्रैक्ट को वैलिड नहीं माना जाएगा। अब एक बात और याद रखिएगा, मान लीजिए कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन किया गया है और उस कॉन्ट्रैक्ट में कुछ गड़बड़ हो जाती है, तो प्रेसिडेंट डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल नहीं है, ना ही गवर्नमेंट डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल है, और प्रेसिडेंट और गवर्नर द्वारा अपॉइंट किया गई कोई अथॉरिटी अगर उस कॉन्ट्रैक्ट को एग्जीक्यूट कर रही है तो वो भी पर्सनली लायबल नहीं है। कहने का मतलब यह है कि प्रेसिडेंट और गवर्नर ने जिस एग्जीक्यूटिव कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर अपने सिग्नेचर दिए हैं उसके लिए प्रेसिडेंट और गवर्नर को आप कोर्ट में नहीं घसीट सकते हो, क्योंकि प्रेसिडेंट और गवर्नर केंद्र के लेवल पे और राज्य के लेवल पे नॉमिनल हेड है, तो उनके साइन के बिना तो वैसे ही कोई चीज मान्य नहीं होगी, तो उनको पर्सनली रिस्पॉन्सिबल नहीं ठहराया जा सकता। और अगर किसी एग्जीक्यूटिव नियम के चलते, रूल के चलते, पॉलिसी के चलते प्रेसिडेंट और गवर्नर के बिहाफ पे किसी और अथॉरिटी ने कोई नियम बनाया है या फिर कोई एग्जीक्यूटिव कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है, तो उस केस में उस अथॉरिटी को भी पर्सनल लायबल नहीं माना जाएगा। तो अगर ना गवर्नर ना आपके प्रेसिडेंट पर्सनली लायबल है, ना ही प्रेसिडेंट और गवर्नर के द्वारा appointed designatory authority personally liable है, तो पर्सनली लायबल है कौन? यहां पे पर्सनली लायबल है सरकार, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या गवर्नमेंट ऑफ द स्टेट. समझ गए भाई? तो अगर उत्तर प्रदेश के गवर्नर कोई एग्जीक्यूटिव कॉन्ट्रैक्ट साइन कर रहे हैं और वो एग्जीक्यूटिव कॉन्ट्रैक्ट इंप्लीमेंट हो रहा है, कल की डेट में उस कॉन्ट्रैक्ट में कुछ गड़बड़ हो सकता है, तो कोर्ट में किसको घसीटा जाएगा? स्टेट ऑफ उत्तर प्रदेश को घसीटा जाएगा, ना कि उत्तर प्रदेश के पुराने गवर्नर को या उत्तर प्रदेश के किसी सिविल सर्वेंट को। किसको घसीटा जाएगा? स्टेट ऑफ उत्तर प्रदेश को घसीटा जाएगा। तो कॉन्ट्रैक्चुअल लायबिलिटी केंद्र की सरकार की होती है या राज्य की सरकार की होती है, किसी एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल की नहीं होती, गवर्नर या प्रेसिडेंट की नहीं होती, सिविल सर्वेंट की नहीं होती। तो जो ऑर्डिनरी लॉ कॉन्ट्रैक्ट बनते हैं जहां पे एक लीगल पर्सन एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल होता है, उसी प्रकार से गवर्नमेंटल कॉन्ट्रैक्ट्स में जो गवर्नमेंट होती है वो एक लीगल एंटिटी होती है और उसके खिलाफ केस किया जा सकता है, वो खुद भी केस कर सकती है।
अब लायबिलिटी ऑफ Torts के बारे में बात करते हैं। लायबिलिटी ऑफ Torts का ओरिजिन कैसे हुआ? इसका ओरिजिन है भाई ईस्ट इंडिया कंपनी में। ईस्ट इंडिया कंपनी जब इंडिया में एंट्री मारेगी तो वो क्या थी? वो एक ट्रेडिंग बॉडी थी। धीरे धीरे इस ट्रेडिंग बॉडी को समझ में आया कि भाई अगर अपने इंटरेस्ट को सेफगार्ड करना है इंडिया के अंदर तो सिर्फ ट्रेडिंग बॉडी बन के काम नहीं चलेगा, हमें टेरिटरीज को ऑक्यूपाई करना पड़ेगा। धीरे धीरे इस कंपनी ने टेरिटरी को ऑक्यूपाई करना शुरू किया और एक सोवरेन अथॉरिटी बन गई। ईस्ट इंडिया कंपनी कैसे इंडिया में एंट्री मार रही थी, कैसे इंडिया को कॉलोनाइज कर रही थी, इसको मैंने स्पेक्ट्रम में बहुत डिटेल में बताया, तो आप स्पेक्ट्रम की एक बार वीडियो देखिए जाके। तो आप समझिए, जब तक ये कंपनी ट्रेडिंग कंपनी की तरह काम कर रही थी या फिर जब ये सोवरेन भी बन गई, जब इसने टेरिटरीज को भी ऑक्यूपाई करना शुरू कर दिया, as a trader it was suable. मतलब ट्रेड के रिस्पेक्ट में अगर इस कंपनी के ऊपर कोई केस ठोकना चाहे तो ठेक सकता था, लेकिन एज अ सोवरेन ये कंपनी किसी को भी आंसरेबल नहीं थी। समझिए अब बात को यहाँ पे, जब कंपनी कॉमर्शियल मोटिव से काम कर रही थी, प्रॉफिट कमाने की मोटिव से काम कर रही थी, एज अ ट्रेडर काम कर रही थी, तब इसके ऊपर कोई लीगल प्रोसीडिंग नहीं शुरू हो सकती। लेकिन जब ये एज अ सोवरेन काम कर रही है, सोवरेन मतलब कि जब एक राजा की तरह काम कर रही है, जब एक एडमिनिस्ट्रेशन चलाने वाली बॉडी की तरह काम कर रही है, उस समय पे इस कंपनी को सू नहीं किया जा सकता। बेसिकली ये लॉ किससे निकल के आता है? इंग्लिश कॉमन लॉ से। इंग्लिश कॉमन लॉ में एक मैक्सिम था, एक धारणा थी जिसको बोलते हैं king can do no wrong, यानी जो राजा है, राजा कभी कुछ गलत नहीं कर सकता, ठीक है ना भाई। और अगर मान लीजिए राजा से कुछ गलत हो जाए तो कोई बोल ही नहीं पाएगा वो गलत है, मतलब राजा कभी भी अपने द्वारा किए गए किसी भी गलत चीज के लिए अपने सर्वेंट्स को लायबल नहीं होगा, क्योंकि राजा राजा है, long live the kings, king को कोई भी आंसरेबल नहीं कर सकता। तो जब किंग आंसरेबल नहीं है तो किंग द्वारा अपॉइंटेड ईस्ट इंडिया कंपनी कैसे इंडिया के लोगों को आंसरेबल हो जाएगी? तो ईस्ट इंडिया कंपनी जब सोवरेन फंक्शंस करती थी तो बंगाल, बिहार में दीवानी कर रही है, एडमिनिस्ट्रेशन चला रही है, तो एडमिनिस्ट्रेशन करने के दौरान जो भी स्टेप्स लिए हैं ईस्ट इंडिया कंपनी ने, उसके लिए ईस्ट इंडिया कंपनी को रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ठहराई जा सकती। बहुत दिन तक ये चीज चलती रही। तो जब भी ट्रेडिंग कैपेसिटी में ईस्ट इंडिया कंपनी काम करती थी वो अकाउंटेबल थी। अकाउंटेबल क्या थी, उसमें भी जुडिशरी जुडिशरी सब तो उनके जेब में थी। अब देखिए दोस्तों 1947 में क्या हुआ। पहले तो आपने ये देख लिया कि भाई king can do no wrong, उसी प्रकार से East India can do no wrong as far as sovereign functions are concern. Sovereign functions मतलब एडमिनिस्ट्रेशन चलाना, पुलिस का काम करना, जुडिशरी वगैरह फॉर्म करना, ये सब इनके सोवरेन फंक्शंस है। टैक्स वसूल करना, तो इन सब चीजों में ईस्ट इंडिया कंपनी को कोई कुछ नहीं बोल सकता, किसी भी प्रकार का कोई केस उनके खिलाफ फाइल नहीं हो सकता। इसी दम पे तो वो पूरी तरीके से एक्सप्लॉइट कर रहे थे हमारे फार्मर्स को।
और ये चीज निकली कहां से थी? King can do no wrong. लेकिन ब्रिटेन में चीजें बदलेंगी। क्राउन की जो इम्यूनिटी थी ना कि सोवरेन फंक्शंस में क्राउन कुछ भी गलत नहीं कर सकता, वो इम्यूनिटी खत्म हो जाएगी क्राउन प्रोसीडिंग एक्ट 1947 से। आप पूरा लिखा नहीं, क्राउन प्रोसीडिंग एक्ट 1947 से ब्रिटिश क्राउन की जो ब्लैंकेट इम्यूनिटी थी as far as sovereign functions are concerned, ये ब्लैंकेट इम्यूनिटी खत्म हो गई कब? 1947 में। लेकिन 1947 में ब्रिटिश क्राउन की तो लायबिलिटी खत्म हो गई, सॉरी सोवरेनिटी खत्म हो गई, यानी सोवरेन फंक्शंस में जो उसकी इम्यूनिटी थी वो खत्म हो गई। मतलब अब रिस्पॉन्सिबल वहां ठहराया जा सकता था ऑफिशियल्स को, मिनिस्टर्स को, लेकिन इंडिया में ऐसा नहीं हुआ। इंडिया में क्या चीज निकल के आई? इंडिया में यह बोला गया चाहे केंद्र की सरकार हो चाहे राज्य की सरकार हो, it can be sued for torts. Torts मतलब सिविल रॉन्ग, मतलब अगर कोई पब्लिक सर्वेंट या कोई मिनिस्टर या कोई अथॉरिटी कुछ गलत करती है तो अथॉरिटी को सू किया जा सकता है। लेकिन सू करने में दो प्रकार के फंक्शंस को यहां पे बांटा गया है। एक है भाई आपके सोवरेन फंक्शंस, एक है आपके non sovereign functions. Sovereign functions यहां पे क्या बोले जाएंगे? सोवरेन फंक्शंस हो गया मतलब कि पुलिस करना, क्राइम को रोकना, मिलिट्री से रिलेटेड चीजें, जस्टिस को एडमिनिस्टर करना, तो ये सोवरेन फंक्शंस है। As far as the sovereign functions are concerned, ठीक है भाई, किसी भी पब्लिक सर्वेंट को, सिविल सर्वेंट को, ठीक है, मिनिस्टर्स को रिस्पॉन्सिबल नहीं ठहराया जा सकता, एज सिंपल एज दैट, ठीक है। लेकिन नॉन सोवरेन फंक्शंस में कुछ हद तक रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स की गई है। तो भाई टॉर्ट्स की जब बात आती है 1947 के बाद जो भी फंक्शंस कर रही है सरकार उनको दो भागों में बांटा गया, sovereign function, non sovereign function. Non sovereign functions में आपकी अकाउंटेबिलिटी फिक्स की जा सकती है, बट सोवरेन फंक्शंस में कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है, आपको टॉर्ट्स के लिए स्यू नहीं किया जा सकता, एज सिंपल एज दैट. और बात यह है कि जो सोवरेन और नॉन सोवरेन फंक्शंस के बीच में डिस्क्रिमिनेशन करने वाला ये कंसेप्ट ये कब आया था? ये कंसेप्ट अंग्रेजों के समय में आ गया था। कब? 1861 में। 1861 में एक एक्ट आया था अंग्रेजी सरकार की तरफ से जिसका नाम था P and O steam navigation act, P and O steam navigation act, या फिर आप कह लीजिए P and O steam navigation company case. तो P and O steam navigation company case ने क्या बोला? इसने ये बोला कि भाई देखिए सरकार के दो फंक्शंस होंगे, एक सोवरेन फंक्शन होगा, एक नॉन सोवरेन फंक्शन होगा। ये जो P and O steam navigation company case में बोला गया, यही हमारे देश की सरकार ने आजादी के बाद अडॉप्ट कर लिया कि भाई कहीं ना कहीं सरकार के पास काम करने के लिए कुछ हद तक लेवरेज होना चाहिए। और कहीं ना कहीं पोस्ट इंडिपेंडेंस एरा में हमारे सुप्रीम कोर्ट ने इसको अप्रूवल भी दे दिया। सुप्रीम कोर्ट ने Kasturi Lal case versus state of UP, Kasturi Lal versus state of UP 1965 में क्या बोला कि हाँ भाई कहीं ना कहीं यह बात बिल्कुल सही है कि हमारी जो सरकारें हैं, चाहे केंद्र की सरकार हो चाहे राज्य की सरकार हो, उनके नॉन सोवरेन फंक्शंस अलग है, उनके सोवरेन फंक्शंस अलग है।
तो भाई सोवरेन फंक्शंस और नॉन सोवरेन फंक्शंस के बीच में डिफरेंशिएशन किसके थ्रू आया? P and O steam navigation company case के थ्रू। बाद में पोस्ट इंडिपेंडेंस इंडिया में Kasturi Lal versus state of UP case 1965 ने भी बोला कि हाँ भाई सरकार के सोवरेन और नॉन सोवरेन फंक्शंस अलग हैं। लेकिन कस्तूरी लाल केस के जजमेंट के बाद एक ट्रेंड देखा गया। ट्रेंड ये देखा गया कि सुप्रीम कोर्ट ने सक्सेसिव केस में ये बोलना शुरू कर दिया कि जो सोवरेन फंक्शंस हैं सरकार के, जो सोवरेन डोमेन है सरकार की, वो बहुत रिस्ट्रिक्टिव है। मतलब सरकार अपने सोवरेन डोमेन को एक लिमिट से ज्यादा नहीं बढ़ा सकती। अब बहुत से केसेस में सरकार के सोवरेन डोमेन को सुप्रीम कोर्ट क्वेश्चन करने लगेगा। और फिर एक केस निकल कर आएगा जिसका नाम है Nagendra Rao case 1994। Nagendra Rao case में सुप्रीम कोर्ट ने doctrine of sovereign immunity of the state को क्वेश्चन किया and it adopted a liberal approach with respect to tortious liability of the state. हो क्या रहा था दोस्तों कि सोवरेन फंक्शंस के नाम पे सरकार कभी-कभी लोगों का अत्याचार कर रही, तो सरकार के अत्याचार कर रही थी, सरकार में जो काम करने वाले करप्ट ऑफिशियल्स थे वो अत्याचार कर रहे थे। अगर कोई नियम कानून बनाए, अगर वो क्राइम को रोकने के लिए किसी को भी अनवांटेड तरीके से उठा के जेल में डाल दें और सोवरेन फंक्शंस के नाम पे बोल दें कि भाई हमें तो इसमें क्वेश्चन ही नहीं किया जा सकता, तो ये तो लोगों के अगेंस्ट अत्याचार होगा ना। सुप्रीम कोर्ट ने बोला ये नहीं हो पाएगा। ये जो आपकी डॉक्ट्रिन ऑफ सोवरेन इम्यूनिटी है ना कि जस्टिस, पुलिस, एडमिनिस्ट्रेशन के नाम पे आप कुछ भी कर रहे हो, ये नहीं हो पाएगा। अगर आपके सिविल सर्वेंट कुछ गलत करते हैं तो टॉर्चुअस लायबिलिटी लगेगी। मतलब कि अगर आप कुछ गलत कर रहे हो तो आपको लायबल ठहराया जाएगा, आपके सिविल सर्वेंट्स को भी लायबल ठहराया जा सकता है। तो क्या बोला गया? It ruled that when a citizen suffers any damage due to negligent act of servants of the state, the state would be liable to pay compensation for it. The state cannot avoid this liability on the ground of sovereign immunity. कहने का मतलब क्या है कि अगर किसी सिटीजन को डैमेज होता है negligent act of servant of the state की वजह से, तो ऐसे केस में स्टेट को कंपनसेशन देना पड़ेगा, ठीक है, और स्टेट अपनी लायबिलिटी को अवॉइड नहीं कर सकता on the ground of sovereign immunity. तो ये बोल के कि भैया सोवरेन इम्यूनिटी है इसलिए हमने ये नियम कानून बनाया, ये स्टेप लिया, नहीं। अगर सुप्रीम कोर्ट को यह पता चलता है केस की हियरिंग के दौरान कि एक पब्लिक सर्वेंट ने रिस्पॉन्सिबल तरीके से काम नहीं किया है, तो उस पब्लिक सर्वेंट की गलती के लिए हो सकता है कि राज्य की सरकार को या केंद्र की सरकार को हर्जाना भरना पड़े। समझ गए भाई? तो कहीं ना कहीं नगेंद्र कुमार के केस के बाद मॉडर्निटी निकल के आने लगी, और मॉडर्निटी क्या बोलने लगी कि भैया ये जो सोवरेन और नॉन सोवरेन फंक्शंस के बीच में जो डिस्टिंग्विशमेंट है ना, ये सही नहीं है। ओके, अगर बहुत कम फंक्शंस को छोड़ दिया जाए तो ज्यादातर केसेस में जो स्टेट है, स्टेट मतलब यहाँ पे केंद्र सरकार, राज्य सरकार दोनों, वो इम्यूनिटी क्लेम नहीं कर सकते। बहुत ही कुछ ऐसी चीजें होती हैं जहां पे सच में सरकार को रिस्पॉन्सिबल नहीं ठहराया जाना चाहिए, जहां पे सर, सच में अगर सरकार के हाथ बंधे हैं तो सरकार को प्रॉब्लम हो सकती है। ज्यादातर जगहों पे स्टेट इम्यूनिटी क्लेम नहीं कर सकता। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे क्या बोला, कोई भी सिविलाइज्ड सिटीजन एग्जीक्यूटिव को पावर नहीं दे सकता कि एग्जीक्यूटिव अपने लोगों के साथ जो चाहे वो करे और इस नाम पे करे कि भाई हम तो सोवरेन है तो हम जो चाहे वो कर सकते हैं। पब्लिक इंटरेस्ट का कंसेप्ट पूरे दुनिया में बदल गया है, सोसाइटी स्ट्रक्चरली बदल रही है, हमारा जो लीगल और पॉलिटिकल सिस्टम है वो लोगों के हिसाब से चलता है। तो किसी भी प्रकार से अगर किसी भी सिटीजन के राइट छीने जा रहे हैं तो ऐसे केस में अगर स्टेट के ऑफिसर रिस्पॉन्सिबल हैं तो उसके लिए स्टेट को यानी केंद्र की सरकार को या राज्य की सरकार को या उसके पब्लिक ऑफिशियल को रिस्पॉन्सिबल ठहराया जाएगा, वो यहां से बच के नहीं निकल सकते। ठीक है भाई, ये प्रोग्रेसिव सोसाइटी का एक कायदा है और कहीं ना कहीं जुडिशियल अप्रोच के लिए जरूरी है कि वो प्रोग्रेसिव सोसाइटी के इस कायदे को कि भाई एग्जीक्यूटिव अपने मन मुताबिक कुछ भी ना कर पाए, इंश्योर करना जुडिशरी के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। तो भाई जो वाटर टाइट कंपार्टमेंटलाइजेशन है कि स्टेट के फंक्शंस को आपने सोवरेन बोल दिया, नॉन सोवरेन बोल दिया, यह गलत है। ठीक है ना, this is not sound, this is contrary to modern jurisprudential thinking. ठीक है भाई, उसके बाद चूंकि हमारे देश में वेलफेयर स्टेट का कंसेप्ट है तो कहीं ना कहीं स्टेट की सरकार की और सरकार के ऑफिसर्स की ड्यूटी बनती है कि वो सिटीजन्स के लिए जितना हो सके उतना वेलफेयर स्टेट बनाए। और वेलफेयर स्टेट में आपको लोगों के लिए होलिस्टिकली काम करना है। तो वेलफेयर स्टेट में आपको केवल देश को ही नहीं बचाने, देश को बचाने के साथ साथ आपको एफिशिएंट तरीके से जस्टिस एडमिनिस्टर करना है, लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना है, साथ साथ एजुकेशनल फील्ड में, सोशल फील्ड में, economic, commercial, political, even marital field में प्रोग्रेसिव थॉट प्रोसेस लेके आना है, प्रोग्रेसिव नियम कानून लेके आना है ताकि लोगों का भला हो सके। और इस प्रकार से नियम कानून लेके आना है कि आप उनकी डेली लाइफ में इंटरफेयर भी ना करो। तो यहाँ पे इंटरफेरेंस अगर आप करते हो और बोलते हो हम तो सोवरेन फंक्शन कर रहे हैं, ये नहीं चल पाएगा। और धीरे धीरे जैसे जैसे हमारी सोसाइटी प्रोग्रेस कर रही है, सोवरेन पावर्स और नॉन सोवरेन पावर्स को डीमार्केट करने वाली, अलग करने वाली जो लाइन थी ना, वो धीरे धीरे ब्लर्ड होती जा रही है। कुछ चीजें सोच दो, जैसे administration of justice, maintenance of law and order, suppression of crime, इन चीजों को रोकने की बातों को छोड़ दो तो बाकी सब चीजों में सरकार कुछ भी करे, सरकार ब्लैंकेट इम्यूनिटी क्लेम नहीं कर सकता। इसलिए कहीं ना कहीं Nagendra Rao Case 1994 में जो कस्तूरी लाल केस 1965 का जजमेंट था उसको नलीफाई कर दिया। कस्तूरी लाल केस 1965 में सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि भाई सोवरेन और नॉन सोवरेन फंक्शंस अलग हैं। Nagendra Rao Case में भी कहीं ना कहीं सरकार ने बोला कि भाई सोवरेन और नॉन सोवरेन फंक्शंस अलग हैं, बट सोवरेन फंक्शंस बहुत ज्यादा कम है, ज्यादातर नॉन सोवरेन फंक्शंस यानी ज्यादातर चीजों के लिए सरकार को रिस्पॉन्सिबल ठहराया जा सकता है। तो जो डिस्टिंक्शन था सोवरेन और नॉन सोवरेन फंक्शंस के बीच का, वो कस्तूरी लाल जजमेंट ने अपहेल्ड किया था। कहीं ना कहीं नगेंद्र राव ने भी अपहेल्ड किया, लेकिन वो नाम का अपहेल्ड था, चूंकि सोवरेन फंक्शंस बहुत ज्यादा लिमिटेड रखे किसने, Nagendra Rao Case ने। और फिर फाइनली क्या आएगा, फिर फाइनली निकल के आएगा common cause case. Common cause case में क्या होगा कि इस पूरी डॉक्ट्रिन को, कौन सी doctrine, doctrine of sovereign immunity, इस डॉक्ट्रिन ऑफ सोवरेन इम्यूनिटी को सुप्रीम कोर्ट ने फिर से एग्जामिन किया और इसको रिजेक्ट कर दिया।
कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला किसमें Common Cause Case 1999 में कि ये जो PO P and O steam navigation company case था, ये जो जजमेंट था 1861 का, ये बहुत पुराना है और ये आउटमोड हो चुका है। अब हम मॉडर्न टाइम्स में रह रहे हैं और मॉडर्न टाइम्स में जैसे जैसे डेवलपमेंट हुआ है, टेक्नोलॉजिकल ग्रोथ हुई है, वैसे वैसे स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बढ़ी है। और जब स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ती है, आप सोवरेन फंक्शंस और नॉन सोवरेन फंक्शंस में डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते। गवर्नमेंट की इंटरफेरेंस आज के नागरिकों के हर फैसेट में है, नागरिकों की जिंदगी में हर जगह पे है, इसीलिए स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी हर जगह है। किसी भी जगह पे सोवरेन बोल के स्टेट अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को श्रग ऑफ नहीं कर सकता। अगर वेलफेयर स्टेट के मॉडर्निटी के कंसेप्ट को देखना है तो स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी हर जगह तय की जाएगी और स्टेट के साथ साथ जो स्टेट के एम्प्लॉयज है ना, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी हर जगह तय की जाएगी। समझ गए? और फिर फाइनली प्रिजनर्स मर्डर केस आया 2000 का। The Supreme Court ruled that in the process of judicial advancement, Kasturi Lal case has paled into significance, insignificance and is no longer of any binding value. तो कुल मिला के कहीं ना कहीं Common Cause Case 1998 में जो डॉक्ट्रिन ऑफ सोवरेन इम्यूनिटी थी इसको नलीफाई किया। Common Cause Case 1999 ने यह बोला कि P and O steam navigation company case में जो सोवरेन और नॉन सोवरेन फंक्शंस अलग किए गए थे ये सही नहीं था, ये गलत था। और उसके बाद फाइनली क्या आएगा, प्रिजनर्स मर्डर केस, जिसमें बोला गया कि कस्तूरी लाल केस में जो कुछ भी जुडिशरी ने बोला था वो बिल्कुल इनसिग्निफिकेंट हो चुका, उसका कोई मतलब नहीं रहा है। तो यहाँ पे P and O steam navigation case के थ्रू सोवरेन और नॉन सोवरेन फंक्शंस को अलग किया गया। Kasturi Lal case of Supreme Court 1965 ने भी इस सोवरेन और नॉन सोवरेन फंक्शंस को अलग मारा। फिर फाइनली आते हैं 1994 में नागेंद्र नाथ राव केस पे, नागेंद्र नाथ, नागेंद्र, सॉरी, नागेंद्र नाथ नहीं, Nagendra Rao Case पे। Nagendra Rao Case 1994 में सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला कि ठीक है भाई, सोवरेन फंक्शंस और सोवरेन और नॉन सोवरेन फंक्शंस अलग हैं, बट सोवरेन फंक्शंस बहुत कम है, ज्यादातर फंक्शंस नॉन सोवरेन है। फाइनली आता है Common Cause Case, जो कि बोलता है कि डॉक्ट्रिन ऑफ सोवरेन इम्यूनिटी गलत है, ये सोवरेन और नॉन सोवरेन फंक्शंस के बीच का जो डिस्क्रिमिनेशन है वो गलत है। और फाइनली आता है प्रिजनर्स मर्डर केस, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ये बोलती है कि जो कस्तूरी लाल जजमेंट था जिसने सोवरेन और नॉन सोवरेन कोर्स के बीच का जो डिफरेंस था सही माना था, ये अब इनसिग्निफिकेंट हो चुका है, इसका कोई भी मतलब अब नहीं रहा। अगली वीडियो में बात करेंगे suits against public officials. Thank you for watching, have a great day.